नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। अपनी ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला को जारी रखते हैं। सूर्य और शुक्र की युति का सभी भावों में प्रभाव, इसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में आपको बताने जा रहे हैं, आराम से समझिएगा। देखिए, सूर्य और शुक्र की युति अच्छी ही मानी जाती है। ये ऐश्वर्य योग होता है, जिंदगी के अंदर सभी प्रकार के सुख व्यक्ति को मिलता है। बट ऐसा जरूरी नहीं है कि सभी कंडीशन, कुछ कंडीशन भी देखनी होगी, क्योंकि अगर सूर्य शुक्र के अंदर ज़्यादा नज़दीकी हो गई तो शुक्र अस्त हो जाएंगे, तो शुक्र यहाँ पे कमज़ोर माने जाएंगे। ऐसे में शुक्र अपने कारक तत्व में न वृद्धि नहीं करेंगे बल्कि गिरावट कर देंगे। अगर सूर्य और शुक्र की युति छः आठ बारह में हो गई तो सूर्य और शुक्र जिन जिन भाव को कंट्रोल कर रहे हैं और छः आठ बारह के उसको दोष लगेंगे तो भी निश्चित रूप से फायदा नहीं होगा। दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा अंतर भी ना हो और सूर्य से शुक्र अस्त भी ना हो, तो जब ये युति अच्छी मानी जाती है। क्योंकि सूर्य और शुक्र और सूर्य के साथ शुक्र और बुध होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये नज़दीक होते हैं सूर्य के, एक एक घर आगे पीछे ही होते हैं। एक शुक्र जो है ज़्यादा ज़्यादा एक या दो हो सकते हैं। अब किस तरह का प्रभाव मिलेगा, देखिए शुक्र और सूर्य अगर इनकी कुछ युति है, अलग अलग भाव में अलग अलग राशियों में अलग अलग प्रभाव देंगे निश्चित रूप से, क्योंकि बहुत सारी राशि ऐसी है जिसमें सूर्य कारक होता है और बहुत सारी राशि ऐसी है जिसमें शुक्र कारक होता है, तो निश्चित रूप से अलग अलग राशियों में अलग अलग इनकी परिस्थिति रहती है। पर अगर जैसे कि अगर बात करें मिथुन राशि की, बात करें अगर वृषभ राशि की, बात करें अगर कहीं ना कहीं अगर हम बात करते हैं कर्क राशि में भी ले सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप देखोगे इन राशियों के अंदर ये अगर बैठे हैं और दोनों के कारक होके बैठे हैं तो निश्चित रूप से अच्छा फायदा देंगे। अब एक एक करके सभी भाव में किस तरह का रिजल्ट देंगे तो देखिए, जैसा मैं बोल रहा हूँ अलग अलग राशियों में अलग अलग प्रभाव होगा, पर कॉमनली सूर्य और शुक्र अगर लगन में बैठ जाते हैं तो निश्चित रूप से ये कोई खराब योग नहीं है। जिनके के अंदर व्यक्ति समझदार, ऐसे व्यक्तियों से सलाह मशवरा बहुत लगते हैं, हल्की सी जातक के अंदर ईगो होती है, भौतिक सुख की थोड़ी सी लालसा भी होती है, व्यक्ति सुखी समृद्ध और जिंदगी के अंदर निश्चित रूप से अपनी मेहनत से सुख प्राप्त करने वाला होता है। हालांकि सूर्य और शुक्र थोड़े से यहाँ पे देखा जाता है थोड़ा सा लालसा और थोड़ा करेक्टर को लेकर कभी कभी दिक्कत दे देते हैं। हालांकि अगर कुंडली के अंदर गुरु स्ट्रोंग है और मंगल पीड़ित नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सूर्य और शुक्र निश्चित रूप से अगर दूसरे भाव में बैठे हैं तो यहाँ पे अगर जैसे अब इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि अगर तुला राशि के हैं तो यहाँ पे शुक्र अच्छा हो गया और सूर्य नीच का हो गया, पर शुक्र जो है सूर्य से नीच भंग भी हो जाएगा, तो इसलिए तुला राशि में भी यहाँ पे अच्छा फल मिलेगा। तो ऐसे में सूर्य और शुक्र अगर कुंडली के अंदर दोनों कारक होकर बैठे हैं तो निश्चित रूप से धन की दृष्टि से तो ये अच्छा ही होगा।
कुटुंब की दृष्टि से भी अच्छा होगा, खुशहाल होगा जातक और जिंदगी के अंदर सेविंग होगा, मेहनत से जातक जो है अपने रोजगार को आगे बढ़ाएगा। सूर्य और शुक्र अगर तृतीय भाव में है तो निश्चित रूप से यहाँ पे कला के क्षेत्र में बहुत आगे देखा जाता है। और यहाँ पे किसी तरह से राहु का भी अगर इन्फ्लुएंस अच्छा है, कुंडली में राहु भी कारक है, तो ऐसे जातक देखे जाते हैं अपनी मेहनत से सर्वश्रेष्ठ कला के क्षेत्र में बहुत आगे जाते हैं। निश्चित रूप से उनका मानसिक संतुलन भी बहुत अच्छा होता है। एक दौर के बाद वो जिंदगी के अंदर सक्सेस को जरूर प्राप्त करते हैं। चतुर्थ भाव में सूर्य और शुक्र अगर बैठ जाते हैं तो निश्चित रूप से यहाँ पे सुखों में वृद्धि होगी। देखो चौथा भाव सुख को दर्शाता है और शुक्र भी सुख का कारक है और सूर्य निश्चित रूप से राजा का योग माना जाता है। तो ऐसा जित जातक निश्चित रूप से जिंदगी के अंदर अपनी मेहनत से अगर दोनों कारक बैठे, गुरु की अगर स्थिति बहुत अच्छी हुई या गुरु इन पर दृष्टि डाल दे तो जिंदगी के अंदर मान सम्मान पद प्रतिष्ठा के साथ रोजगार में वृद्धि करके सभी प्रकार के बैठे बैठे सुख को अपने अंतिम में बैठे बैठे ही सुख को प्राप्त करता है। बहुत अच्छा देखा जाता है यहाँ पे अगर बैठ जाए। पर अगर यहाँ पे सूर्य पूर्ण रूप से अस्त हो गया, शुक्र पूर्ण रूप से अस्त हो गया, तो निश्चित रूप से यहाँ सुखों में थोड़ी सी कमी जरूर आ जाएगी। और स्त्री की कुंडली के अंदर है, आदमी कुंडली के अंदर है, तो निश्चित रूप से वैवाहिक जीवन में भी दिक्कतें आ सकती हैं। पंचम भाव में सूर्य और शुक्र हैं तो ये बहुत अच्छा मानसिक संतुलन की दृष्टि से और सुखों की दृष्टि से, भाग्य की दृष्टि से बहुत अच्छा माना जाता है, संतान की दृष्टि से भी बहुत अच्छा। बट अगर शुक्र अस्त हो गया तो निश्चित रूप से यहाँ पे फिर संतान को लेके और वैवाहिक जीवन को लेके और सुखों में थोड़ी सी दिक्कतें या हम कह सकते हैं कमी देखने को मिल सकती है। अब रतन आप तभी पहन सकते हैं शुक्र का अगर आप वृषभ लगन के हैं और तुला लगन के, तुला लगन के, तुला लगन की कुंडली है, मकर और कुंभ लगन के, मिथुन और कन्या लगन के, तो आप ओपल पहन सकते हैं या डायमंड पहन सकते हैं, सफेद पुखराज पहन सकते हैं। छठे भाव में शुक्र और सूर्य आए तो निश्चित रूप से यहाँ पे प्रॉब्लम खड़ी होगी, सुखों में दिक्कत होगी, वैवाहिक जीवन में दिक्कत होगी, मान सम्मान में दिक्कत होगी, पिता की तबीयत में दिक्कत होगी, पिता का पूर्ण रूप से लाभ नहीं, विटामिन डी और कोर्ट कचहरी और पिता के स्वास्थ्य में भी दिक्कत देखने को मिलेगी। हम कहते हैं कि पूर्ण रूप से लाभ ना मिल पाना, एक बार झूठा आरोप भी जातक को जरूर लगता है, पित्त भी बनता है। सप्तम भाव में सूर्य और शुक्र होता है तो निश्चित रूप से यहाँ पे भी जैसे मैं बोलूंगा कि व्यक्ति का अगर गुरु अच्छा है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो थोड़ा करेक्टर को लेकर थोड़ा सा कर देता है। करेक्टर मतलब सब थोड़ा आकर्षण ज़्यादा होता है अपोजिट सेक्स के प्रति अगर सूर्य शुक्र हो जाए, और गुरु अच्छा है तो कोई दिक्कत नहीं है। मंगल की स्थिति भी देखनी बहुत जरूरी है। साथ ही बात सूर्य और शुक्र यहाँ पे बैठा है तो शुक्र तो है वैवाहिक जीवन की दृष्टि से अच्छे हैं, बट सूर्य थोड़ा ईगो के कारक माने जाते हैं, थोड़ा ईगो ला देते हैं। हालांकि सूर्य शुक्र होता है तो वैवाहिक जीवन की दृष्टि से अच्छा, अगर अगर किसी जातक की कुंडली है तो उसको एक अच्छी पत्नी, संस्कारी और वैवाहिक जीवन के बाद निश्चित रूप से सुखों में उसकी वृद्धि होती है, ऐश्वर्य योग मिलता है। अष्टम भाव में सूर्य और शुक्र को दोनों आने के कारण निश्चित रूप से दिक्कतें होंगी, संघर्ष देखने को मिलेगा, एक के बाद एक दिक्कतें मिलेगी, मेडिकल चीज़ों का दिक्कत होगी, लंबी बीमारी होने के योग बनते हैं, रुकावटें पीछे नीचे छूटती और खर्चा बहुत होता है। यहाँ पे भी दोनों का ये युति अच्छी नहीं मानी जाएगी। नवम भाव में सूर्य और शुक्र बहुत अच्छा फल देंगे।
जातक भाग्यशाली, अच्छे कुटुंब में पैदा हुआ, पिता का पूर्ण रूप से फायदा और कुटुंब में पैदा होने के बाद सभी प्रकार के लाभ प्राप्त करने वाला और भाग्य और जिंदगी के अंदर जिस चीज़ में भी आता है कामयाबी उसका साथ देती है। पर यहाँ पे शुक्र ज़्यादा अस्त ना हो और किसी पाप ग्रह की दृष्टि यहाँ पे ना पड़े। अगर शनि की दृष्टि यहाँ शुक्र सूर्य पे पड़ जाए तो और उल्टा कर देता है। शुक्र के लिए तो दिक्कत नहीं है, सूर्य को दिक्कत दे देगा। सूर्य और शुक्र अगर दसम भाव में है तो दसम भाव में देखिए सूर्य भी अच्छा माना जाता है और दसम भाव में जो है शुक्र भी अच्छा माना जाता है। तो यहाँ पे रोजगार की दृष्टि से, व्यापार की दृष्टि से, सुख की दृष्टि से बहुत अच्छा, समाज में मान सम्मान की दृष्टि से बहुत फायदा। जहाँ तक गवर्नमेंट नौकरी के क्षेत्र में भी बहुत अच्छी सफलता प्राप्त करता है। और साथ ही साथ अगर शुक्र ज़्यादा मजबूत है तो निश्चित रूप से डिजाइनिंग या फिर कला या फिर किसी भी प्रकार की संगीत या फिर किसी भी मनोरंजन के क्षेत्र में भी जातक को देखा जाता है, वो बहुत अच्छी कामयाबी प्राप्त करता है। सूर्य और शुक्र एकादश भाव में शुक्र और एकादश भाव में सूर्य भी बहुत अच्छा माना जाता है। निश्चित रूप से सूर्य एकादश में लाभ में बहुत अच्छा माना जाता है। तो यहाँ पे अगर व्यापार की दृष्टि से सुखों में बढ़ोतरी होती है व्यक्ति को और सभी प्रकार के सुखों में भी जातक को फायदा देखा गया है। पिता के साथ व्यापार करे तो उसमें उन्नति और फायदा जातक को मिलता है। साथ ही साथ पिता या फिर स्त्री अपनी वाइफ, इन दोनों के सहयोग से जातक को देखा जाता है बहुत आगे जाते हुए। और निश्चित रूप से सूर्य और शुक्र के बीच में अगर डिग्री डिफरेंस ज़्यादा नहीं है और दोनों अच्छे भावों में बैठे हैं, अच्छी राशि में बैठे हैं, तो निश्चित रूप से यहाँ पे जातक को जिंदगी भर लाभ बना रहेगा और उसके पास धन की भी कमी नहीं होगी। बारहवें भाव में निश्चित रूप से सूर्य और शुक्र बैठ गए तो हानि होगी। तो हानि किसकी? हानि होगी धन की, हानि होगी सुख की, हानि होगी पिता की, हानि होगी आपके रोजगार की, हानि होगी आपके प्रमोशन की। व्यय बहुत होगा, खर्चा ज़्यादा, आमदनी थोड़ी कम हो जाएगी। ऐसे में छः आठ बारह में आपको सूर्य शुक्र के बीज मंत्र करने चाहिए। तांबे के लोटे से सूर्य को जल दीजिए। ऐसे में सूर्य और शुक्र के कभी रतन ना धारण करें। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।